कक्षा 9वी गणित छह अंक का प्रश्न है, वार्षिक परीक्षा की दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए इसमें क्या करना है, ए और बी का मान ज्ञात करना है। तो क्या करना है, इसमें ऊपर को अंश और नीचे को क्या बोलते हैं, हर। तो हर का परिमेयकरण करना है। तो ये हो जाएगा करणी पाँच प्लस करणी तीन बटा करणी पाँच माइनस करणी तीन। अब गुणा करना है, अभी तो प्रश्न को लिखा हूँ तो नीचे को ऊपर नीचे में लिखते हैं, तो करणी पाँच माइनस करणी तीन को ऊपर में लिखना, ऊपर नीचे में, लेकिन माइनस का क्या हो जाएगा, प्लस। तो करणी पाँच प्लस करणी तीन बटा करणी पाँच प्लस करणी तीन। ऊपर को देख के नहीं लिखा हूँ ना, नीचे को देख के लिखना है। माइनस है तो प्लस और प्लस है तो माइनस, बराबर इसको छापते जाना है, ए प्लस बी करणी पंद्रह। अब देखिए ये गुणा होता है, करणी पाँच का गुणा इन दोनों में होगा, तो याद रखना करणी पाँच और करणी पाँच का गुणा करेंगे सिर्फ क्या होगा, पाँच, और करणी पाँच और करणी तीन का गुणा करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह। जब अलग अलग करणी रहता है तो उसका गुणा हो जाता है, याद रखना है आपको। अगर करणी पाँच और करणी तीन है तो क्या होगा, करणी पंद्रह, लेकिन करणी पाँच करणी पाँच है तो सिर्फ क्या लिखना, पाँच। अब उसको करणी पच्चीस कर सकते हैं, लेकिन करणी पच्चीस का वर्गमूल फिर से पाँच होता है, इसलिए डायरेक्ट क्या लिख देना, पाँच। अब ये क्या हो जाएगा, प्लस, वैसे ही करणी तीन का पाँच में होगा, तीन पंचे पंद्रह, फिर करणी तीन, तीन करणी तीन का होगा सिर्फ तीन। क्लियर हुआ? पहले का दोनों में गुणा करना है और दूसरे का भी दोनों में गुणा करना है। अब नीचे को भी आप गुणा कर सकते हैं, लेकिन नीचे को डायरेक्ट याद रखना है, पहले का वर्ग माइनस दूसरे का वर्ग, तो करणी पाँच का वर्ग माइनस करणी तीन का वर्ग। ये कहाँ से आया, फार्मूला से आया। कौन सा फार्मूला, ए माइनस बी और ए प्लस बी बराबर क्या होता है, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। ठीक है, तो देख लेना ये ए माइनस बी और ए प्लस बी। अब यहाँ से देखिए, यहाँ से क्या हो जाएगा, दो और करनी कट जाएगा। तो यहाँ से देखिए, हमेशा याद रखना करनी करनी वाला जुड़ेगा और बिना करनी बिना करनी, तो पाँच और तीन आठ। अब करनी पढ़ना, पंद्रह करनी पंद्रह को पंद्रह पंद्रह तीस नहीं करना, यहाँ पर एक रहता है और यहाँ पर एक रहता है, तो एक और एक दो करनी पंद्रह ऐसा जोड़ते हैं। क्लियर हुआ? बटा यहाँ पर क्या बचा, पाँच, और इसमें क्या बचा, तीन। इसको आपको छापते जाना है, ए प्लस बी करनी पंद्रह, क्या करना है आपको, लिखते जाना है इसको, और ये हो जाएगा बराबर ए प्लस बी करनी पंद्रह। तो यहाँ से क्या हो गया देखिए, आठ प्लस दो करनी पंद्रह और पाँच में से तीन गया, पाँच में से तीन गया कितना बचा, दो, बराबर ए प्लस बी करनी पंद्रह।
अब देखिए क्या हो जाएगा, ये दो दोनों के लिए रहता है तो आठ बटे दो प्लस दो करनी पंद्रह बटे दो बराबर, इसको वैसे लिख दीजिए, ए प्लस बी करनी पंद्रह। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, दो चौक आठ, दो और दो कट गया, तो चार प्लस करनी पंद्रह बराबर ए प्लस बी करनी पंद्रह। तो यहाँ याद रखना तुलना होता है, देखो देखिए करनी और करनी वाले का तुलना होता है, बिना करनी बिना करनी, तो ऐसे आप लिख भी सकते हैं, परिमेय व अपरिमेय भागों की तुलना करने पर। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए करनी करनी वाला अपरिमेय होता है, अब बिना करनी वाला परिमेय, तो ए बराबर क्या हो जाएगा चार, और वैसे ही बी का मान निकालेंगे तो ये हो जाएगा बी करनी पंद्रह बराबर क्या होगा करनी पंद्रह, तो करनी पंद्रह करनी पंद्रह कट जाएगा तो बी बराबर कितना बचेगा एक, ए बराबर चार और बी बराबर एक, यही क्या है इसका आंसर है। सिंपल सा है, आसानी से आप बना सकते हैं।